84004400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में डाउटनट का 8400400400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस photo खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट्स को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप। आइए हमारे इस यूट्यूब चैनल ONLINE CLASSES BY SL JAT पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लास है वह है Prakhar Karyapustika गणित कक्षा 8 के अंतर्गत कार्यपत्रक 40। आज की क्लास में हम कार्यपत्रक 40 कॉल करेंगे जो पेज नंबर 57 पर है। आइए शुरू करते हैं। कार्यपत्रक 40, इसमें दक्षताएं अनुपात तथा प्रतिशत की अवधारणा विकसित कर सकेंगे। विद्यार्थियों, आज की क्लास में हम अनुपात तथा प्रतिशत की अवधारणा के बारे में सीखेंगे, समझेंगे, उसका अभ्यास करेंगे। पहला सवाल है, निम्न के अनुपात ज्ञात कीजिए। अब ये जो दे रखे हैं हमें इनके अनुपात ज्ञात करने हैं। जैसे क 20 दिनों का 12 घंटे से, तो विद्यार्थियों 20 दिनों का 12 घंटे से अनुपात ज्ञात करना है। तो अनुपात ज्ञात करते समय ये ध्यान रखना है कि दोनों तरफ की जो इकाई है वह एक होनी चाहिए, या तो ये दिन होता या ये घंटे हो। तो इन दिनों को हम घंटों में बदल देंगे। तो विद्यार्थियों, एक दिन में कितने घंटे होते हैं? एक दिन में, एक दिन में होते हैं 24 घंटे। तो 20 दिनों में कितने घंटे होंगे? 24 गुणा 20, 24 का गुणा हम 20 से कर लेंगे, 24 दूना 48, 480 घंटे। कितने घंटे हो जाएंगे? 480 घंटे। कितने दिन में? 20 दिन में 480 घंटे हो जाएंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे 480 घंटे अनुपात 12 घंटे। इस प्रकार से हम लिखेंगे जब हम अनुपात ज्ञात करते हैं कि दोनों तरफ की इकाई समान होनी चाहिए। तो यानी 480 घंटे अनुपात 12 घंटे। तो विद्यार्थियों, दोनों ही 12 के पहाड़े से कट रहे हैं, तो 12 एकम 12, बारह चौक अड़तालीस, यानी ये जीरो लगा देंगे चालीस, तो अनुपात कितना आया इसका? चालीस अनुपात एक, चालीस अनुपात एक। ठीक है विद्यार्थियों, इनका अनुपात क्या होगा? चालीस अनुपात एक। अगला एक है दस रुपये का नब्बे पैसे से, तो विद्यार्थियों यहाँ दस रुपये हैं, इधर नब्बे पैसे हैं, तो रुपये को हम पैसों में बदलेंगे। एक रुपये में सौ पैसे होते हैं, तो दस रुपये में कितने पैसे हो जाएंगे? एक हज़ार पैसे। तो यहाँ लिखेंगे हम एक हज़ार पैसे अनुपात नब्बे पैसे, एक हज़ार पैसे अनुपात नब्बे पैसे। तो विद्यार्थियों ये जीरो ये जीरो दोनों काट देंगे, तो क्या हो जाएगा? सौ अनुपात नौ। क्या होगा? सौ अनुपात नौ। ठीक है विद्यार्थियों, अगला है ग, सात किग्रा का दो सौ दस ग्राम से, सात किलोग्राम का दो सौ दस ग्राम से, तो सात किलोग्राम को हम ग्राम में बदलेंगे। एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं, तो सात किलोग्राम में सात हज़ार ग्राम होंगे। कितने होंगे? सात हज़ार ग्राम अनुपात दो सौ दस ग्राम। ठीक है विद्यार्थियों, अब यहाँ एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और सात के पास दोनों कटेंगे, सात एकम सात और सात तिया इक्कीस, ये ये दो जीरो यहाँ उतर जाएंगे, तो अनुपात क्या हो जाएगा? सौ अनुपात तीन। अनुपात क्या होगा? सौ अनुपात तीन। ठीक है विद्यार्थियों, अगला है ग, पंद्रह सेमी का पाँच मिमी से, तो विद्यार्थियों एक सेमी में दस मिमी होते हैं, तो पंद्रह सेमी में कितने मिमी हो जाएंगे? एक सौ पचास मिमी। तो अब हम एक सौ पचास मिमी अनुपात पाँच मिमी। अब विद्यार्थियों हम क्या करेंगे, दोनों ही पाँच के पहाड़े से कटेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, जीरो उतार देंगे, तीस अनुपात एक। तो इनका अनुपात क्या होगा? तीस अनुपात एक। ठीक है विद्यार्थियों, ये था पहला सवाल। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है सवाल नंबर दो, भिन्न को प्रतिशत में बदलिए। अब ये जो भिन्न दे रखी है इन भिन्नों को हमें प्रतिशत में बदलना है। तो विद्यार्थियों, भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए हमें सौ से गुणा करना होता है। भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए किससे गुणा करना होता है? सौ से। और चिन्ह हम प्रतिशत का लगा देते हैं। देखिए, जैसे कि पहला है चार बटा पाँच, तो ये अलग पेज पे हम चार बटा पाँच लिखते हैं और उसका गुणा हम करेंगे सौ से। पाँच के पाड़े से कट रहा है, पाँच दूनी दस यानी बीस, चार का गुणा बीस से, चार दूनी आठ और ये जीरो और प्रतिशत लगा देंगे, कितना हो जाएगा? अस्सी प्रतिशत। तो यहाँ क्या लिखेंगे हम? अस्सी प्रतिशत। चार बटा पाँच बराबर अस्सी प्रतिशत। अगला है दूसरा दो बटा पच्चीस, तो वापस इसे भी हम क्या करेंगे? दो बटा पच्चीस गुणा सौ, पच्चीस चौके सौ, चार दूनी आठ, कितना प्रतिशत हो जाएगा? आठ प्रतिशत। तो हम यह लिखेंगे आठ प्रतिशत। ठीक है विद्यार्थियों, इसी प्रकार से तीसरा है तीन बटा बीस, इसे भी हम प्रतिशत में बदलेंगे अलग पेज पर, तीन बटा बीस गुणा सौ, जीरो जीरो, दो पंजा दस, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह प्रतिशत। तो हम यह लिखेंगे पंद्रह प्रतिशत। अगला है चौथा पाँच बटा चार, इसे भी हम प्रतिशत बदलेंगे अलग पेज पे, पाँच बटा चार गुणा सौ, चार का भाग सौ में पच्चीस बार और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, कितना है? एक सौ पच्चीस प्रतिशत, एक सौ पच्चीस प्रतिशत। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये था दूसरा सवाल। अगला है तीसरा, निम्न प्रतिशत को भिन्न में बदलिए। अब विद्यार्थियों, प्रतिशत को भिन्न में बदलना है, या हमने भिन्न को प्रतिशत में बदला, सौ से गुणा करके प्रतिशत का चिन्ह लगाया। अब हम प्रतिशत को भिन्न में बदलना है तो हम सौ का भाग देंगे और प्रतिशत का चिन्ह हटा देंगे। पहला है पच्चीस प्रतिशत, तो विद्यार्थियों हम पच्चीस प्रतिशत को भिन्न में बदलेंगे तो पच्चीस बटा, हम अलग पेज पे पच्चीस बटा सौ लिखेंगे, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, तो कितना आया? एक बटा चार। तो यहाँ कितना आएगा? एक बटा चार। ठीक है विद्यार्थियों, इसी प्रकार से दूसरा है अस्सी प्रतिशत, इसे भी हमें भिन्न में बदलना है तो हम क्या लिखेंगे? अस्सी बटा सौ, हम लिखेंगे यहाँ अस्सी बटा सौ, जीरो से जीरो कटा, दो के पहाड़े से ये दो चौके आठ और दो पंजे दस, यानी कितना आया चार बटा पाँच। यहाँ लिखेंगे हम चार बटा पाँच। इस प्रकार से हमने इसे भी किसमें बदला, प्रतिशत को भिन्न में बदला, तो तब हमने किससे भाग दिया, सौ से भाग दिया। अगला है तीसरा बारह दशमलव पाँच प्रतिशत, इसे भी हम भिन्न में बदलेंगे तो बारह दशमलव पाँच बटा क्या लिखेंगे हम सौ, और ये दशमलव हटाएंगे तो यहाँ एक जीरो और लग जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद जितने अंक होते हैं उतने जीरो नीचे लग जाते हैं, तो यहाँ हम जीरो एक बढ़ा देंगे, एक सौ पच्चीस बटा एक हज़ार। अब हम क्या करेंगे, दोनों में पच्चीस का भाग देंगे, पच्चीस पंजा एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ और ये जीरो चालीस, दोनों में वापस पाँच का भाग जा रहा है, पाँच एकम पाँच, पाँच बटा चालीस, तो कितना आया एक बटा आठ। तो यहाँ लिखेंगे हम एक बटा आठ। ठीक है विद्यार्थियों, अगला है चौथा पिचहत्तर प्रतिशत, इसे भी हमें भिन्न में बदलना है, तो अलग पेज पे पिचहत्तर बटा सौ, पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, कितना आया तीन बटा चार, तो हम यहाँ लिखेंगे तीन बटा चार। ठीक है विद्यार्थियों, ये था तीसरा सवाल जिसमें हमने प्रतिशत को भिन्न में बदला। चलिए विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों अगला जो सवाल है, सवाल नंबर चार, पचास बच्चों की कक्षा में सोलह प्रतिशत केला खाना पसंद करते हैं, केला खाने वाले बच्चों की संख्या बताएं। तो विद्यार्थियों पचास बच्चों की कक्षा में सोलह प्रतिशत बच्चे केला खाते हैं, तो यानी हमें पचास का सोलह प्रतिशत निकालेंगे तो केला खाने वाले या केला पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या आ जाएगी। तो हमें क्या ज्ञात करना होगा, पचास बच्चे हैं तो पचास का सोलह प्रतिशत, तो विद्यार्थियों पचास का सोलह प्रतिशत कैसे ज्ञात करेंगे, पचास का का की जगह हम गुणा लिखेंगे, पचास का की जगह हम गुणा लिखेंगे सोलह प्रतिशत यानी सोलह बटा सौ, सोलह बटा सौ, जीरो से जीरो कटा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, दो के पहाड़े से सोलह कटेंगे, दो अट्टा सोलह, यानी कितने बच्चे आए, आठ बच्चे, आठ बच्चे केला खाना पसंद करते हैं।
कितने बच्चे? आठ बच्चे केला खाना पसंद करते हैं, यानी पचास बच्चों का सोलह प्रतिशत कितना आया? आठ बच्चे। विद्यार्थियों अगला सवाल है पांचवा, निम्न आकृतियों का कितने प्रतिशत भाग छायांकित है? अब ये जो आकृति दे रखी है हमें इनका कितने प्रतिशत भाग छायांकित है यह ज्ञात करना है। पहला है, देखिए इसमें एक दो तीन चार, चार में से एक दो तीन भाग छायांकित, तो भिन्न इसकी क्या होगी? तीन बटा चार। भिन्न इसकी क्या होगी? तीन बटा चार। अब यहाँ तीन बटा चार को हम प्रतिशत में बदलेंगे तो गुणा किससे करेंगे बताओ? सौ से। चार का भाग सौ में कितनी बार? पच्चीस बार। पच्चीस का गुणा तीन से पच्चीस थी या पिचहत्तर, तो यहाँ कितना आएगा? पिचहत्तर प्रतिशत। यानी इस आकृति में कितना भाग छायांकित है? पिचहत्तर प्रतिशत। ठीक है विद्यार्थियों, अगला इसी का दूसरा, इस आकृति में देखिए विद्यार्थियों, अब यह देखिए एक भाग है और ये थोड़ा डबल है, इस प्रकार से देखिए ये बराबर भाग करने होते हैं विद्यार्थियों। अब ये भाग हो गए बराबर। अब हम भाग गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह में से एक दो तीन चार, तो क्या होगा? चार बटा बारह। भिन्न इसकी होगी चार बटा बारह, और प्रतिशत में बदलना है तो गुणा किसे करेंगे हम? सौ से। अभी देखिए चार एकम चार, चार तिया बारह, अब यहाँ आ रहा है सौ बटा तीन। अब तीन का भाग हम सौ में देंगे, कितनी बार जाएगा? तैतीस दशमलव तीन तीन, इस प्रकार से आता जाएगा। तो हम यहाँ लिखेंगे तैतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत इसका छायांकित है। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने आज की क्लास में कार्यपत्रक चालीस को हल किया। आप भी इस कार्यपत्रक को समझ कर हल कीजिए और इनसे जुड़े हुए सवाल आपकी पाठ्य पुस्तक में हो तो उन्हें भी आप हल जरूर कीजिए। विद्यार्थियों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस यूट्यूब चैनल ONLINE CLASSES BY SL JAT को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए और नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.